Question कहता है a granite rod of 60 centimetre length is clamped at its middle. एक रॉड है ग्रेनाइट का, 60 सेंटीमीटर लेंथ है इसका, ठीक मिडिल में ये क्लैम्प कर दिया जाता है। आगे कह रहा है ये लॉन्गिट्यूडनल वाइब्रेशन करता है, डेंसिटी दे रखा है और यंग्स मॉडुलस दे रखा है। अच्छा, डेंसिटी और यंग्स मॉडुलस अगर दे रखा हो तो हम साउंड की स्पीड निकाल सकते हैं, v is equal to under root Young's modulus divided by density. ये हम निकाल देंगे, v is equal to under root Young's modulus की जो वैल्यू दे रखी है 9.27 into 10 to the power 10 और डेंसिटी दे रखा है 2.7 into 10 to the power 3। आगे अगर ये अपने फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी में ये वाइब्रेट करेगा तो ये इसकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी के लिए वेव फॉर्म होगा। यहाँ पर नोड, यहाँ पर एंटी नोड, यहाँ पर एंटी नोड। अगर ध्यान से देखें इतना पोर्शन है लैम्डा बाई 4, इधर भी इतना पोर्शन है लैम्डा बाई 4। ओवरऑल हम देखें तो लैम्डा बाई 2 हमारा यहाँ से पूरे लेंथ का रॉड हुआ। अगर हम लैम्डा बाई 2 को L के इक्वल कर दें, लैम्डा is equal to 2L हो जाएगा। फ्रीक्वेंसी अगर हम लोग लिखना चाहें fundamental frequency 1/2L under root Young's modulus divided by density. Young's modulus divided by density की वैल्यू गिवन है यहाँ से, ये भी उठा करके हम लोग सॉल्व कर लें। 1/2 इंटू लेंथ है 60 सेंटीमीटर और 60 सेंटीमीटर को हम 0.6 मीटर कर लेंगे, ठीक है। और अंडर रूट यंग्स मॉडुलस की वैल्यू 9.27 इंटू 10 to the power 10 और divided by density of the rod is 2.7 into 10 to the power 3। Overall solve करने के बाद अप्रॉक्सीमेटली 5 किलोहर्ट्ज इसका आंसर आएगा। इसका ऑप्शन है 2, option 2 is correct choice.